प्रिधार मंत्री नरेंद्र मोदी ने जिस वक्त नोट बंदी का एलान किया था उस वक्त लोगों को काफी ज्यादा परेशानियों का सामना करड़ा पड़ा था उसी वक्त के बाद से 2000 का नोट भी शुरू हुआ था 2000 रुपे के नोट, 2016 में नोट बंदी के बाद प्रचलन में काफी ज्यादा आ गये थे इस समय 1000 रुपे के नोट को बंद कर दिया गया था इसके बाद में विशशग्यों की एक कमीटी ने 2000 रुपे के नोट प्रचलन में लाने के फैसले पर कई सवाल भी उठाय थे AIBOA के सेंट सचिव ने कहा है कि कई भ्रष्टाचारियों के यहां से 2000 रुपे के नोट अब बड़ी संख्या में मिलने लगे हैं बड़े नोट को प्रचलन में कम कर भ्रष्टाचार पर अंकुष लगाया जा सकता है हाला के इस नोट को लेकर के बीते कुछ समय से बाजार में भी काफी जादा परिशानी देखने को मिल रही है क्योंकि पहली बात तो ये कि यह नोट हर बैंक में उपलब्ध नहीं है और दूसरी बात कि अगर दो हजार का नोट उपलब्ध है भी तो लोगों को इसका छुटा करवाने में काफी जादा परिशानी हो रही है लोगों की इन्ही समस्याओं को ध्यान में रखते हुए बैंक द्वारा एटियम फीडिंग एजेंसी को भी दो हजार रुपे का नोट मुहाया नहीं करवाने का फैसला लिया गया है मिली जानकारी के अनुसार All India Bank Officers Association के सैंत सचिप डियम त्रिवेदी ने बताया है कि एटियम में दो हजार रुपे के नोट के क्यालिबर की जगह अब छोटे नोट वाले क्यालिबर को लगाया जा रहा है यानि कि अब हर जगह आपको 2000 के क्यालिबर की जगह 500 का क्यालिबर देखने को मिलेगा All India Bank Officers Association के सैंत की माने तो ग्राकों को त्वारा भी एटियम में 2000 रुपे की जगह 500 रुपे का नोट डालने का आग्रह किया जाता रहा है कई बैंक एटियम में लोगों की सुवधा और मांग को देखते वे 2000 रुपे की जगह 500 रुपे के नोट को डाल रहे है AIBO1 के सैंत सचिव के अनुसार Reserve Bank of India की तरफ से मार्च 2021 के बाद से ही 2000 के नोट की आपुरती बैंकों की शाखाओ को नहीं हो रही है RBI ने बैंक को द्वारा 2000 के नोट को सुविकार किये दिखाई दे रहे है कारन है कि अब ATM से इस ववस्था को पूरी तरह बंद करने का फैसला लिया ज़़ा रहा है इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही तब तक के लिए धन्यवाद